हेलो एवरीवन, हमारा क्वेश्चन है name three chemicals made from common salt और sodium chloride. Sodium chloride से तीन ऐसे केमिकल बताना है या कोई भी ऐसे कंपाउंड बताना है जो कि sodium chloride के हेल्प से बनता है। तो देखो, तीन ऐसे कंपाउंड, पहला है अगर sodium chloride का रिएक्शन NaCl का रिएक्शन अगर हम लोग वाटर से कराते हैं, ठीक है, वाटर से अगर करा देते हैं तो रिएक्शन करने के बाद क्या बनाता है, ये सोडियम हाइड्रोक्साइड बना लेता है, ठीक है, साथ में क्लोरीन गैस बनाता है और हाइड्रोजन गैस रिलीज करता है। तो ये देखो NaOH, टू NaOH, ये जो बना ये सोडियम हाइड्रोक्साइड बोलते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसी का नाम होता है कास्टिक सोडा, कास्टिक सोडा। ओके, तो पहला तो हो गया कास्टिक सोडा फर्स्ट। अब और क्या क्या बन सकता है, दूसरा हमारा जो बन सकता है वो बनता है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा कैसे बनता है, तो अगर हम लोग NaCl, NaCl के एक्वस सॉल्यूशन को लेते हैं, NaCl के क्या लेते हैं, एक्वस सॉल्यूशन को लेते हैं और उसमें कार्बन डाइऑक्साइड के साथ साथ अमोनिया गैस भी प्रोवाइड कर देते हैं, तो ये सभी आपस में रिएक्ट कर लेते हैं और आपस में रिएक्ट करने के बाद ये बनाता है NaHCO3 और NH4Cl, ठीक है। तो इस तरह से ये चीजें बनाते हैं। तो ये है सोडियम बाइकार्बोनेट, इसी को हम लोग बोलते हैं बेकिंग सोडा। और बेकिंग सोडा जब बन जाता है तो कास्टिक सोडा, सॉरी, इससे कास्टिक सोडा हो गया, बेकिंग सोडा हो गया, और वॉशिंग सोडा भी बनता है इससे। देखो सेम प्रोसेस यही पे होता है, ये बेकिंग सोडा पहले बनता है और बेकिंग सोडा को हम लोग क्या करते हैं, NaCl का फिर से हम लोग क्या करते हैं, एक्वस सॉल्यूशन लिया, CO2 में डाला, NH3 डाला, तो ये रिएक्शन करके N H, NaHCO3 और NH4Cl बनता है। अब ये जो NaHCO3 बना उसको हम लोग क्या कर देते हैं, हीट करते हैं, तो ये बन जाता है Na2CO3, CO2 and H2O, ठीक है। इस तरह से ये बन जाता है। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा का, सोडियम कार्बोनेट भी बन गया। तो हम लोग बोल सकते हैं कि क्या क्या बन सकता है, कास्टिक सोडा, बेकिंग सोडा और वॉशिंग सोडा भी बन सकता है, washing soda. Okay, I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। That's all, thank you.